बोचपूरी फिल्म इंडस्ट्री के सबसे बड़े सुपस्टार पवन सिंग को इंडस्ट्री का अनमोल नगीना कहा जाता है। उनके फिल्में जब भी सिनेमा घरों पे दस्तक देती हैं, दर्शक बेकाबू हो जाते हैं। दरसल सुपस्टार पवन सिंग इन दिनों एक बार फिर सुर्खियों में हैं और उनके सुर्खियों में रहने की वज़य भी कुछ खास है। दरसल हाल ही में आने की 17 सितंबर को प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का जन्दिन था। और इसी मौके पर देश के तमाम बड़े कलाकारों ने उन्हें बदाई दी। बॉलिवुड के दबंग सल्मान अखान से लेकर खिलाडी अक्षे कुमार तक सभी ने मोदी जी को जन्दिन की बदाई दी। ऐसे में बोचपुरी इंडस्ट्री के सबसे बड़े सूपस्टार पवन सिंग भला कहां पीछे रहते। नबरों के मताबिक उन्होंने भी मोदी जी को फोन कर बढ़ाई दी। आपको बता दें कि हाल ही में सूपस्टार पवन सिंग ने भारती जन्ता पार्टी जॉइन की है और वो पार्टी अध्यक शमिच्छा से भी मिले और उन्होंने मोदी जी के स्वच भारत के सपनों की भी तारीब की सराहनी की। पवन ने तो यहां तक कह दिया कि वो मोदी जी की काफी इज़द करते हैं और अगर मोदी जी कहेंगे तो जरूरत पढ़ने पर बोजहाडू भी लगाएंगे।